So hello everyone, actually मैं क्या कर रहा था कि BoB Opulence and Eterna लेने का ट्राई कर रहा था काफ़ी समय से, तो अभी तक ये दो कार्ड मैं अभी तक ले नहीं पाया हूँ, मिला नहीं अभी तक मेरे को। बट इस कारण से मुझे कुछ इन्फॉर्मेशन मुझे पता चला है, वो मैं आपके साथ आज शेयर करना चाहता हूँ। प्लीज़ नोट कि ये जो इन्फॉर्मेशन है हंड्रेड परसेंट करेक्ट नहीं होगा, because क्योंकि इसको मैंने प्रैक्टिकल तरीके से मैंने नहीं करा है, ये जस्ट एक इन्फॉर्मेशन है। बट हाँ, इससे आपको एक रफ आइडिया ज़रूर मिल जाएगा अगर आपको like BoB Opulence debit card चाहिए या इटरना कार्ड चाहिए, और इससे आपको कम से कम आपको 90% क्लियरिटी तो ज़रूर मिल जाएगा कि एग्जैक्ट अगर हमें लेना है तो क्या स्टेप्स और क्या प्रोसीजर फॉलो करना चाहिए। ठीक है, तो हो सकता है कि इन्फॉर्मेशन में कुछ इधर उधर हो। सबसे पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि BoB Opulence कार्ड लेना क्यों चाहता हूँ और आपको ही क्यों ले, आपको ये कार्ड लेना ही क्यों चाहिए। तो मैं आपको बताता हूँ, अगर आपकी नीड कुछ इस तरीके की है तो BoB Opulence कार्ड आपको बहुत ही अच्छा वैल्यू ला के देगा और सूट भी करेगा। सबसे पहले मैं इसे कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। सो मेजरली मैं तीन मेजर बेनिफिट इसके जो हाईलाइटेड हैं जो अच्छे लगे, अनलिमिटेड इंटरनेशनल, अनलिमिटेड डोमेस्टिक और प्लस आपका airport pickup and drop two per quarter आपको मिल जाएगा। तो ये आपने ये डेबिट कार्ड को बेस्ट बना देता है। ठीक है, इसका बात करें इसकी फ़ीस की तो joining and renewal fee nine thousand five hundred plus taxes है। एंड जो इस कार्ड को लेने का ऑफिशियल ऑप्शन है वो ये है कि अगर आपने सेविंग अकाउंट में या फिर करंट अकाउंट में क्वार्टरली क्यू ए बी, अगर आप क्वार्टरली एवरेज बैलेंस अगर टेन लाख आपने मेंटेन करके रखा हुआ है तो ये कार्ड के लिए आप इजीली एलिजिबल हैं। आपको अगर आपने इतना मेंटेन करके रखा है तो बी ओ बी जो वर्ल्ड उसके अंदर ये अप्लाई करने का आपको ऑप्शन आ जाएगा बाय डिफ़ॉल्ट। और अगर नहीं आता है तो आप सीधा ब्रांच विजिट करेंगे और ब्रांच पर्सन को आप रिक्वेस्ट देंगे, वो आपके भी आप पे रिक्वेस्ट लेगा, सात से दस दिन में ये कार्ड आपको मिल जाएगा। बेनिफिट तो बहुत ही अच्छे हैं इस डेबिट कार्ड के अंदर। In fact most of the premium card को भी ये बीट कर देता है, क्योंकि मोस्टली बहुत सारे जगह पे स्पेंड बेस्ड लाउंज एक्सेस आ गया। अगर बहुत सारे कंसर्न पर्सन ऐसे हैं जिनको ना लाउंज एक्सेस चाहिए इंटरनेशनल काफ़ी ज़्यादा, बट कोई ऐसा अच्छा कार्ड नहीं मिल रहा है, कई जगह स्पेंड बेस्ड है, तो ये कार्ड आपको उन सब प्रॉब्लम को फिक्स आउट कर देता है। मैं पेड वर्जन की बात करूं, चार्जेस दे करके आप सिर्फ कैब फैसिलिटी से सात से नौ हज़ार रुपये आप रिकवर कर पाओगे। अगर आप पूरे साल में cab use, cab pick, airport pick and drop use करते हो तो कैब फैसिलिटी से ही आपका सात से नौ हज़ार रुपये रिकवर हो जाएगा। प्लस आपको international and domestic lounge access benefit भी आप ऐड कर देते हो, तो आप जो वैल्यू एक्सट्रैक्ट करोगे इस कार्ड को, अगर आप प्रीमियम दे करके भी लेते हो तो भी ये आपको कार्ड अच्छा वैल्यू ला के देगा, अगर आप पेड वर्जन भी मिलता है आपको ये कार्ड तो। सो अगर आप फ्रिक्वेंट ट्रैवलर हैं तो ये कार्ड आपको बहुत ही अच्छा वैल्यू ला के देगा। ठीक है, अभी मैं आपको एक तरीका बताता हूँ कि चाहे तो आप ये कार्ड को लाइफ टाइम फ्री भी ले सकते हैं, फर्स्ट ईयर फ्री भी ले सकते हैं, इसका भी एक ऑप्शन है। सो वो मैं एक तरीका बता दूँ। देखिए, ज़रूरी नहीं कि ये कार्ड, अभी जो मैं एक ऑप्शन बता रहा हूँ, इस ऑप्शन से आप चाहें तो इस डेबिट कार्ड को आप लाइफ टाइम फ्री भी आपको मिल सकता है, फर्स्ट ईयर फ्री भी मिल सकता है, या काफ़ी समय तक आपको फ्री भी रह सकता है ये कार्ड। और साथ के साथ आपको BoB Eterna जो क्रेडिट कार्ड है वो भी आपको मिल सकता है। ठीक है, तो इससे ये हंड्रेड परसेंट नहीं है आपको, बट हाँ चांसेस बहुत ही ज़्यादा हाई हैं। प्लस आपको बीओबी जो इटरना कार्ड है वो भी आपको life time free, first year free, या इसके जो चांसेस है इस स्टेप को करने से आपके बहुत ज़्यादा हाई रहेंगे कि मिल सकता है आपको। और वो जो तरीका है वो ये है कि बीओबी का एक रेडियंस वेरिएंट अकाउंट होता है। जैसे कि आपका आईडीएफसी में वेल्थ होता है, एक्सिस में बरगंडी होता है, बरगंडी प्राइवेट होता है, ठीक वैसे ही बीओबी का टॉप एंड वेरिएंट जो अकाउंट होता है वो होता है बीओबी का रेडियंस अकाउंट होता है। करंटली अभी एक ऑफर देख सकते हैं कि जो भी BOB रेडियंस अकाउंट होल्ड करेगा उनको बीओबी का सफायर डेबिट कार्ड फ्री मिलेगा जब तक आप बीओबी का रेडियंस आपका अकाउंट रहता है। और ये इसका जो डिटेल वीडियो कैसे लेना है, चाहे तो ये डेबिट कार्ड को आप नॉर्मल अकाउंट में भी ले सकते हैं, तो इसका कंप्लीट डिटेल वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे अवेलेबल है, आप चाहे तो वो जाके देख सकते हैं। लेकिन इसके साथ ये मिल रहा है तो मैंने आपको बता दिया। अभी मैं बात करता हूँ आखिरकार BOB रेडियंस अकाउंट जो बैंकिंग प्रोग्राम है उसकी रिक्वायरमेंट क्या है। अगर अगर हमें BOB रेडियंस अकाउंट चाहिए तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा। इस BOB रेडियंस अकाउंट को लेने के बहुत सारे अदर ऑप्शन हैं। देखिए ये पहला ऑप्शन ये है कि आप इनिशियल डिपॉजिट या फर्स्ट आईपी जो टेन लाख का आप डिपॉजिट करेंगे बैंक में, पर डिपेंड करता है ये bank branch to branch, branch allow करता है, ब्रांच मैनेजर आपको करने का ऑप्शन देता है या नहीं देता है, वो खोलता है या नहीं खोलता है। तो ये ये भी एक ऑप्शन है, ये पॉसिबल है। अगर आपके पास कोई एग्जिस्टिंग रिलेशन नहीं है बीओबी के साथ तो इनिशियल टेन लाख फंडिंग पे वो चांसेस है कि आपको रेडियंस अकाउंट खोल के दे। दूसरा क्राइटेरिया जो ऑफिशियल का क्राइटेरिया है, टोटल रिलेशनशिप वैल्यू जो आपका थर्टी लाख अगर बनता है उस बैंक अकाउंट में तो भी आप इस अकाउंट के लिए एलिजिबल हैं। उसके बाद आपका अगर फिफ्टीन टू थर्टी लाख तक अगर आपके पास कार लोन होता है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। अगर आपका कोई एग्जिस्टिंग लोन है जो कार लोन वगैरह चल रहा है इस रेंज में, तो आप रिक्वेस्ट दे सकते हैं, वो आपको अपग्रेड करके दे देंगे, ठीक है। इनफैक्ट अगर इसके इसी रेंज में अगर आपका लोन चल रहा है तो आप तो इनफैक्ट आप बीओबी का जो Eterna Credit Card है वो भी आप एलिजिबल हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है थर्टी फाइव लाख से लेके फोर टू फाइव करोड़ का अगर आपके पास कोई होम लोन चल रहा है तो भी आप इस रेडियंस बैंक अकाउंट के लिए आप एलिजिबल रह जाएंगे। और इसके अलावा भी एक ऑप्शन है कि अगर आपका कुछ अच्छा रिलेशनशिप मेंटेन हो रहा है बीओबी के साथ तो भी आपका रेडियंस अकाउंट के लिए आप एलिजिबिलिटी बनती है। इसकी एलिजिबिलिटी देख करके आप ये नहीं सोचिएगा कि ये तो बहुत ही ज़्यादा है, बट हाँ ये ज़्यादा ज़रूर है, बट मैं आपको एक सिचुएशन बताता हूँ कि अगर आप इस सिचुएशन में लाई करते हैं तो आपके लिए ये एक एड ऑन बेनिफिट बन जाएगा आपके लिए, ठीक है। जैसे सोचिए कि अगर मान लीजिए आपको कोई कार लोन लेना ही है, ठीक है, तो कहीं और से लेने की जगह आप यहाँ से ले सकते हैं। अगर आपको होम लोन ही लेना है तो कहीं और की जगह यहाँ से ले सकते हैं, या फिर फैमिली में कोई ऑलरेडी लोन चल रहा है फादर मदर का, तो उसके बेसिस पे भी आप एलिजिबल हैं। अगर आपको फंड रखना है अपने सेविंग अकाउंट में, रिटायरमेंट का पैसा आ रहा है तो आपको कहीं और रखना ही है तो यहाँ भी आप रख सकते हैं, ठीक है। या फिर आप काम ही कुछ ऐसा करते हैं जिससे कि आपकी एलिजिबिलिटी अपने आप बन जाती है। अब एग्जांपल देखिए मैं आपको समझाता हूँ। खुद शौक था इनिशियली because क्योंकि काफ़ी सारे छोटे छोटे बिजनेसेस ओनर्स होते हैं, हमें देखने में बहुत छोटे लगते हैं, जैसे आपके नियर बाय में होंगे जी, जो जैसे फॉर्चूनर की दुकान, किराने की दुकान जिसके अंदर काफ़ी सेल्स होते होंगे, ठीक है, या फिर कपड़े की दुकान होंगे, ठीक है, तो स्पोर्ट्स के दुकान होंगे, लाइक कॉस्मेटिक्स के दुकान होंगे, कपड़े की दुकान होंगे। तो वो लोग ना क्या करते हैं, जो भी ट्रांजेक्शन होते हैं एवरी डे और शाम तक को जाके डिपॉजिट कर देते हैं, दो दिन तीन दिन में जाके पूरा डिपॉजिट करा देते हैं अपना सारा पैसा। तो अगर कुछ लोगों का इस टाइप का बिजनेस रहता है, ठीक है, तो ऐसे ही एक आ, मैं बैंक में था तो मुझे पता चला था, और इनफैक्ट कि जो जिससे मेरी बात चल रही थी वहाँ पे पर्सन से अकाउंट के बारे में, उन्होंने बोला कि देखिए सर ये क्लाइंट है, इनका आ, मतलब ऑलमोस्ट टू थ्री हर दो तीन दिन के अंदर भीतर ये देखिए दो लाख रुपया बैंक अकाउंट में डिपॉजिट कर देते हैं अपने सेविंग के अंदर, और ये रोज़ कैश लेके आ जाते हैं अपने सेल का और डिपॉजिट कर देते हैं। तो ओवरऑल उनका जो रिलेशनशिप वैल्यू होता है 20 से 25 लाख का ट्रांजैक्शन एवरी मंथ ये कर ही देते हैं अपने अकाउंट के अंदर। आप यकीन नहीं करिएगा, ये जो क्लाइंट है इसका जीरो बैलेंस अकाउंट है, और इनको अगर मैं ये कहूँगी कि आप इनडायरेक्टली आप रेडियंस अकाउंट के लिए एलिजिबल हैं तो ये नहीं लेंगे, इनको इनको जीरो बैलेंस ही अकाउंट चाहिए और इनको और कुछ करना भी नहीं है, बस इनको जीरो बैलेंस रखना है अकाउंट। ड्यू टू दिस, इसके कारण क्या होता है कि काफ़ी सारे लोगों को बैकएंड में उनकी रेडियंस अकाउंट पे अपग्रेड भी हो जाता है, उनको पता भी नहीं चलता। इनफैक्ट कईयों की एलिजिबिलिटी बनी भी रहती है, उनको ये बात पता नहीं होता है कि उनका जो अकाउंट है वो रेडियंस अकाउंट के लिए एलिजिबल है और वो उनका अकाउंट ऑलरेडी उनका अकाउंट अपग्रेड भी हो चुका है, और उनको इस बात से कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता कि उनका अकाउंट रेडियंस अकाउंट है या जीरो बैलेंस है। बस वो सिर्फ इस बात को लेकर कंसर्न हो जाते हैं। कोई जैसे कोई नया टर्म वगैरह बोल देते हैं, वो बता रहे थे तो कि कहीं डर तो नहीं, वो सीधा सवाल पूछते हैं कोई पैसे तो नहीं कटेंगे, कुछ चार्ज तो नहीं देना होगा। तो ये सब चीज़ें इस टाइप का अगर कुछ बिजनेसेस आपका है तो आप ऑटोमेटिकली इस चीज़ के लिए एलिजिबल एलिजिबिलिटी आपकी बन जाती है, ठीक है। सो, अगर इस टाइप का कुछ सिचुएशन में आप लाई करते हैं तो ऑटोमेटिकली आप रेडियंस अकाउंट के लिए एलिजिबल हो जा एलिजिबिलिटी आपकी बन जाती है। आप ब्रांच विजिट करिए, उनको रिक्वेस्ट दीजिए, सात से दस दिन में आपका रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर लिया जाएगा एंड आपको डेबिट कार्ड भी आपको इशू कर दिया जाएगा और आपको मेल वगैरह भी इसके लिए आ जाएगा। इसका जो रेडियंस अकाउंट का जो बेनिफिट है वो मैं अब डिस्कस नहीं करूंगा, वीडियो ऑलरेडी लंबा हो चुका है और लंबा हो जाएगा, उसके लिए आप वेबसाइट चेक कर सकते हैं। मैं बता रहा हूँ कि चलिए अब रेडियंस अकाउंट हमारे पास हो गया, अब क्या, तो अब BoB Opulence Debit Card कैसे मिलेगा या फिर BOB का Eterna Credit Card अपने को कैसे मिलेगा, life time free, first year free, या फिर कैसे मेरे, या फिर नहीं मुझे मिल रहा था तो अभी कैसे मिलेगा। इस अकाउंट के साथ जो इसका आरएम मिलता है वो बहुत पावरफुल होता है और ये आरएम आपके लिए ये सारा चीज़ें करके दे देगा जो रेडियंस अकाउंट है वो। और ऊपर से ये अकाउंट होना ही अपने आप में बहुत बड़ी आपकी एलिजिबिलिटी क्रिएट कर देता है इस बैंक के अंदर। आपको करना क्या है, अपने आरएम को कनेक्ट करना है उसको कि आपका अकाउंट रेडियंस अकाउंट है तो मुझे BoB Opulence Debit Card चाहिए, प्लस मुझे BOB का इटरना कार्ड भी चाहिए। आप उनको पुश करना कि वो आपको लाइफ टाइम फ्री आपको ऑफर करे। वो अगर अपने इन पे ट्राई करने के लिए लग गए तो आपको दोनों ही कार्ड लाइफ टाइम फ्री मिल जाएगा, और अगर किसी चीज़ सिचुएशन में वो नहीं दिला पाए तो फर्स्ट ईयर फ्री दिला सकते हैं, ठीक है। और इनफैक्ट कि आपने कई बार ट्राई किया होगा कि आपको BOB Opulence या Eterna Credit Card आपको नहीं मिल रहा है, तो आप इस प्रोसेस से आपको मिलने के चांसेस इंक्रीज हो जाएंगे। इटरना कार्ड के लिए भी मैं कुछ पॉइंट्स ऐड कर देता हूँ। अगर मान लीजिए आपको इटरना लेने की कोशिश कर रहे थे और आपको इटरना नहीं कार्ड मिल रहा था BOB का, तो उसके भी कुछ एलिजिबिलिटी मैं फटाफट बता देता हूँ। जैसे लाइक अगर एग्जिस्ट अगर आपका एग्जिस्टिंग 10 से 15 लाख के आसपास कोई कार लोन चल रहा है तो भी आप एलिजिबल बन एलिजिबिलिटी आपकी बन जाती है। और अगर मान लीजिए आपके पास कोई भी अगर एफ डी एफ रखते हैं 2.5 लाख या 2.5 लाख से एबव, तो भी आप इटरना कार्ड आप ले सकते हैं। सो ये कुछ था इटरना के लिए। सो जैसे ही अगर मान लीजिए आपका ये अकाउंट अपग्रेड हो जाता है रेडियंस पे, तो आपको लाइफ टाइम फ्री मिलने के जो चांसेस हैं BoB Eterna और BoB Opulence वो हाई हो जाएंगे। इनकेस आपको life time free BOB Opulence नहीं मिलता है तो लाइफ टाइम फ्री मिलने के आपका जो इटरना है वो वो चांसेस हैं। और अगर इनकेस दोनों ही लाइफ टाइम फ्री नहीं मिलते, दोनों से कोई भी लाइफ टाइम फ्री नहीं मिलते, तो फर्स्ट ईयर मिलने के ज़्यादा चांसेस हैं। और अगर आपको ने बहुत कुछ ट्राई कर लिया कि आपको इटरना कार्ड नहीं मिल रहा है, I T R दे के नहीं मिल रहा है, ऑनलाइन अप्लाई करने से नहीं मिल रहा है, तो भी आपका ईजी वे में रेडियंस अकाउंट होने से आपको BoB Eterna तो मिलेगा, ओपुलेंस भी मिलेगा। बट फ़र्क ये रहेगा कि रेडियंस अकाउंट होने के कारण आपकी आपको जो एक कार्ड है मिल तो ज़रूर जाएगा, बट आप आरएम के थ्रू पुश करके इसको फर्स्ट ईयर फ्री या लाइफ टाइम फ्री भी करवा सकते हो। तो बात यहाँ पे है, सिंपल टोटली डिपेंड करता है कि आरएम आपके लिए कितना फाइट करते हैं और आरएम के साथ आप कैसा रिलेशन बना के रखते हैं। अगर मैं बताऊं BoB Radiance अकाउंट के बारे में, तो BoB Radiance अकाउंट में अगर आपने जो 30 लाख का टीआरबी है अगर वो आप मेंटेन नहीं करते तो एवरी सिक्स टू एट मंथ्स या नाइन मंथ्स में वो लोग आपका अकाउंट को ओवरव्यू करते हैं। अगर उस लेवल का फंड मेंटेन नहीं होता है तो आपको नोटिफिकेशन भेजेंगे। बट एक चीज़ का ध्यान रखें कि यहाँ भी सेम वैसे ही सिचुएशन है कि अगर आप मान लीजिए फंड मेंटेन नहीं होता है तो ऑटोमेटिक डाउनग्रेडेशन जल्दी नहीं होता है, ये मैनुअल प्रोसेस है। अगर आप देखिए टोटली डिपेंड करता है कि आपका आरएम या ब्रांच के साथ कैसा रिलेशन है, वो चाहे तो आपका डाउनग्रेड कर सकती है, चाहे तो वो डाउनग्रेडेशन को रोक भी सकती है। टोटली डिपेंड करता है कि आपका आरएम के साथ आपका कैसा रिलेशनशिप बनता है। सो ओवरऑल ये कुछ था इस वीडियो के अंदर। अगर आपका कुछ क्वेरी है तो कमेंट करिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। सो मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। धन्यवाद।